आज का हमारा टोपिक आरगन प्लेन एन पोलर रिप्रेजेंटेशन है और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए चैनल आरगन प्लेन एन पोलर रिप्रेजेंटेशन तो आरगन प्लेन का मतलब किया है तो argon plane का मतलब है complex plane अभी complex plane क्यों कहा जाता है क्योंकि उसमें complex number represent करते है example z equal to x plus i y अभी x जो है वो real part है और y जो है वो imaginary part है तो complex number दो part से बने होते है real part और imaginary part अभी argon plane में क्या होता है कि यहाँ पर जो x axis होती है वो real part होती है और जो y axis जो होती है वो imaginary part होती है तो यहाँ पर दो axis होती है जिसे coordinate geometry में x axis और y axis इसी प्रकर यहाँ पर भी दो axis है real axis और imaginary axis x axis जो होती है वो real axis होती है और y axis होती है वो imaginary axis होती है imaginary axis जो होती है वो vertical होती है और real axis जो है वो horizontal होती है तो इस type का जो plan है उसको complex plan बोलते है क्योंकि इसमें complex number represent किये जाते है complex number का general form है x plus i y x जो है वो real part है y जो है वो imaginary part है अभी यहाँ पर कुछ example है 2,4 इसका मतलब क्या है कि 2 plus i 4 2 जो है वो real part है 4 जो है वो imaginary part है real part को reference x axis है means real axis है और imaginary part का reference imaginary axis है तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि x axis पर 2 यहाँ पर आता है और y axis पर 4 यहाँ पर आता है दोनों का जहाँ पर intersection होता है तो यह जो point हमको मिला वो 2 plus i 4 है ओके यह complex number 2 plus i 4 है तो इस plan में complex number represent किये जाते है इसलिए इसको complex plan बोलते है और इसको argon plan भी बोलते है और इसमें भी यहाँ पर quadrant है यह first quadrant, यह second quadrant, यह third quadrant और यह fourth quadrant और यह coordinate geometry जैसा ही है सिर्फ axis चेंज हुई है उसमें x axis और y axis था इसमें real axis और imaginal axis है अभी यहाँ पर definition है तो plan having a complex number assigned to each of its point जिस plan में complex number है उस plan को हम complex plan बोलते हैं argon plan बोलते हैं यहाँ पर इसका represent दिया हुए देखो टू प्लस 4i ओके यह representation है अभी दूसरी बार कि जब यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर 2,0 दिया हुआ है 2,0 का मतलब क्या होता है 2 प्लस i 0 अभी यहाँ पर imaginary part है ही नहीं imaginary part क्या है जीरो है सिर्फ real part है तो सिर्फ real part होता है तब यह point real axis पे आता है इसी प्रकार जब सिर्फ imaginary part होता है example यहाँ पर C point है यह C point जहाँ वो 0 प्लस i यह C point है तो इसमें सिर्फ imaginary part है real part 0 है तो जब imaginary part होता है real part 0 होता है तब वो point imaginary axis पे होता है ओके आपको यह समझ में आ गया है अभी next है the argon plane the modulus of the complex number अभी modulus आपको मालूम है मैंने एक वीडियो में modulus क्या है वो समझेया है यहाँ पे भी समझा देता हूँ modulus का मतलब क्या होता है modulus यानी mode यानी कि यहाँ पे आपको sign जो होती है negative sign इग्नोर करना होता है और negative sign इग्नोर करके आपको non negative real number बनाना है example suppose कि minus 3 है इसका अगर हम mode किया जाई तो minus 3 का mode क्या होता है तो okay 3 होता है okay minus 3 का mode 3 होता है negative sign जो होती है वो इग्नोर किया जाती है और non negative real number बनाया जाता है अभी इस में modulus कैसे निकाले तो यहाँ पे आपको modulus अगर निकालना है तो इस तरह से निकालेंगे आपको यह जो p point है वो origin से कितनी दूरी पिये वो आपको देखना है यह जो p point है वो origin से कितनी दूरी पिये है वो आपको देखना है उसको हम modulus बोलते है तो यहाँ पे यह distance आपको find out करना है अब यह distance किस तरह से find out करोगे तो आपको यहाँ पे pythagoras theorem लगाना है तो pythagoras theorem कि इस तरह से होगा तो आप देखो यहां पर ओरिजेंटल से अभी ओन रियल अक्सिस यहां पर जो मिले गव क्या होगा एक्स प्लस आई सीरो ओके यह नंबर है यानि एक्स कोमा जीरो यहां पर एक्स कोमा जीरो है और यहां पर यहां पर वाई कोमा जीरो कोमा वाई है यहां पर जीरो कोमा वाई और इधर पर एक्स कोमा सीरो रियल अक्सिस पर एक्स कोमा जीरो होगा और इमेजनल रियल अक्सिस पर जीरो कोमा वाई अभी इसका मतलब किया हुआ इसका मतलब किया हुआ इसका मतलब किया हुआ सब्सक्राइंगल बना दे हम तो इतना डिस्टंस जो है वह X है और इसका इतना डिस्टंस जो है वह Y है अभी आपको यहां पे राइट एंगल ट्राइंगल है राइट एंगल ट्राइंगल का सामने वाला जो होता है छो मैं अभी yellow color क्या करता हूं यह yellow color का है वो इपोटिनियस है अब्यापको ipotenuse decide out करनी है अधर ipotenuse मिल जाएगी तो आपको Distance between origin और Seragraph मिल जाएगा और वह distance है वह क्या है Modulus है उसको हम मोडियूलस बोलते हैं तो आप देखो कि यहां पर पाइथापुरस ठेरम करोगे तो क्या आएगा कि op2 equal to x2 plus y2 अभी underroot कर दो क्योंकि आपको op2 नहीं चाहिए यानि आपको स्क्वेर रूट करना पड़ेगा तो op equal to underroot x2 plus y2 ओके तो op क्या मिला आपको x2 plus y2 underroot यह आपको op मिला तो आप देख सकते हो कि जो आपको मोडियूलस मिला वो underroot x2 plus y2 अभी देखो यह कभी भी नेगेटिव नहीं होगा यह हमेशा जो अल्वेज वो नोन नेगेटिव इंटीजर होगा इसलिए यह मोडियूलस बोलते हैं तो यह जो complex plane में मोडियूलस यानि center से कितना distance है यानि हम इसको इस तरह से भी बोल सकते हो radius आर पी बोल सकते हो क्योंकि अगर हम circle draw करें तो यह एक radius बन जाती है तो r equal to under root x square plus y square यह भी बोल सकते हो और इसको हम z modulus का इस तरह से symbol होता है z और दोनो side line ओके तो इसको r बोल सकते हो और z modulus बोल सकते हो तो under root x square plus y square अभी आप देख सकते हो कि यहाँ पर आपको consecutive का meaning क्या है okay consecutive यानि sign का change होना complex number में consecutive में क्या होता है imaginary part की sign change होती है अब देखो यहाँ पे z is equal to x plus i y है तो इसका क्या होगा z is equal to x x minus i y यानि imaginary part था उसकी sign change हो गई x plus i y उसकी क्या होगी x minus i y यानि आप देख सकते हो कि यहाँ पर sign imaginary part की change होती है बाकी real part की as it is plus है तो यहाँ पर imaginary part की sign change होती है conjugate में conjugate यानि sign change करना आपको मालूम है अब यह conjugate का मिनिंग क्या है conjugate यानि mirror image of the point मिलता है अब देख सकते हो कि x, y यह है आपको थोड़ा zoom करके दिखाऊ ओके अभी x, y यहाँ पर है अभी आप देखो x minus y यह कहाँ पर तो यह यहाँ पर है तो यहाँ पर same दूरी है देखो दोनों का distance same दूरी पर है अगर हम, यह रियर लक्सिस पर यहाँ पर mirror रखा जाए तो यहाँ पर mirror रखा जाए तो आपको यह mirror image मिलती है यहाँ पर देखो यह mirror image मिलती है तो conjugate यानि mirror image point क्योंकि वहां पर इमेज जैसा लगते हैं आप देख सकते हूं यहां पर पी पॉइंट और क्यू पॉइंट वो mirror image जैसा लगता है इसलिए हम इसको mirror image of the point बोलते हैं conjugate को अगर बीछ में mirror रखे तो same as it is उस side मिलेगा आपको बात में यहां फ़े polar representation है polar representation of the complex number अभी पोलर रिपेसेंट्रेशन क्या है ओके आपको मालू में कि यह मोडूल से वह रेडियस है यानि आर अगर हम इसको सर्कल ड्रो करें तो वह रेडियस बन जाएगी यहां पर यह थीटा इस तरह से एंटी क्लोक वाइस दिया हुआ है यानि थीटा है वह पोजिटिव डिरेक्श हम रियल नमबर की पेर में हम लिखते हैं आर कोमा थीटा इसको पोलर पोलर कोडिनेट ओफ द पॉइंट पी बोलेंगे इसको क्या बोलेंगे पोलर कोडिनेट कोडिनेट ओफ द पॉइंट पी उसमें रियल नमबर होता है और एंगल थीटा भी होता है इसको हम पोलर रिप पॉइंट जो है P of Z यानि B पॉइंट जो है वो X plus I Y अब भी आप देखो अगर हम यहां पे राइट ट्रेंगल बनाएं तो यह जो यह एठीटा का अपोजिट साइड है यह त्रिटा का अपोजिट साइड जो है ओके वो क्या मिलेगा आपको अगर ट्रिग्नोमेट्री का र तो suppose कि यह x है और यह y है, sorry, यह x है, यह x और यह y, okay, x यानि real part और y यानि imaginary part, यह point p का real part x है, और point p का imaginary part y है, अभी आपको x की value find out करनी है, okay, तो आप trigonometry ratio यूज करते है, trigonometry ratio में x जो है, यहाँ पर adjacent है, और hypotenuse r है, hypotenuse r है, और x जो है वो adjacent है, अभी adjacent और hypotenuse किस में आता है, तो cos theta में आता है, तो cos theta equal to x upon r, वो आपको मालूम है, cos theta यानि adjacent upon hypotenuse, अभी r इधर पर multiply में जाएगा, क्योंकि आपको x की value find out करनी है, यानि r cos theta equal to x, तो x equal to r cos theta येगा, इसे प्रकर हम y की बात करें, तो y में, अभी y आपको find out करना है, तो y जो है, वो opposite side है, तो y opposite है, और यहाँ पर hypotenuse r है, अभी opposite upon hypotenuse, यानि क्या आएगा, sin theta, ओके, तो sin theta आएगा, r इधर पर multiply में, यानि r sin theta equal to y, y equal to r sin theta, ओके, तो आपको पता चल गया, अभी, आप यहाँ पर x और y की value put कर दीजिए, ओके, तो x और y की यहाँ पर हम value put करेंगे, तो इधर पर x की value मिली है, आपको r cos theta, r cos theta plus i, y की value मिली r sin theta, ओके, अभी, r आपको comment लेना है, r आपको क्या करना है, comment लेलो, तो यहाँ पर r cos theta plus i sin theta, ओके, तो यह जो है, वो polar representation है, यहाँ पर मैंने बोला था कि r, theta इस type का आएगा, यहाँ यहाँ पर real part है, और theta भी है, तो यह polar representation है, हम x और y coordinate को हम इस तरह से represent कर सकते हैं, यहाँ real part को और imaginary part को, sorry, real part और imaginary part, यहाँ r cos theta है, वो real part है, और r sin theta imaginary part है, तो इस प्रकार होता है, polar representation, अभी, यह जो z जो है, इसको हम z को हम argument भी बोलते हैं, amplitude भी बोलते हैं, और इसको हम argument का a, r, g, और z, e r, g, z का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है, z modulus, sorry, z modulus, ओके, तो z modulus को क्या बोलते हैं, amplitude भी बोलते हैं, यहाँ पे लिख़ा हुए, देखो, z modulus को हम amplitude भी बोलते हैं, argument भी बोलते हैं, और urge z इससे denote करते हैं, इस से क्या करते हैं डिनोट करते हैं और उसका मतलब argument argument of z तो argument of z बोले, modulus बोले तो दोनो same हैं इसका symbol modulus का दोनो side line और z अब यहां पर देखो यह एंगल है तो यहां पर आप देख सकते हो कि अधीटा बाद में यह पी प्वाइंट सेकेंड कोडरन पर थर्ड कोडरन पर यह फॉर्ड कोडरन पर हैं और कभी-कभी इस तरह से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं यह जो आपको दिया हुआ है यह यहां से कहां वेरीज होता है और यहां पर दूसरी सिस्टम में मैंनस पाइटू पाइट थीटा वेरीज हो रहा है ओके तो इस तरह से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं अभी कрашन सेवन रिप्रेजेंट करना है तो पिला देखो यह जो है रिप्रेजन पार्ट है 1 जो है रिप्रेजन पार्ट है तो real part 1 जो है उसको r cos theta इमेजनरी part under root 3 है वो under root 3 equal to r sin theta अभी दोनों का square करके sum करो तो यानि r square cos theta square plus r square sin theta square sin theta square ओके तो अभी ये equal to क्या आएगा ये equal to r cos theta square यानि 1 का square plus root 3 का square 1 का square 1 आएगा और root 3 का square 3 आएगा 1 plus 3 यानि 4 4 equal to r square r square common ले लिया cos theta plus sin square theta okay sin square theta r square common ले लिया है इसमें left hand side में r square common ले लिया यानि अभी cos square plus sin square अभी cos square plus sin square क्या होता है 1 होता है इसका मतलब क्या हुआ r square equal to 4 आया इसका मतलब क्या हुआ r square equal to 4 यानि r equal to 2 आपको 2 मिला अभी radius आपको 2 मिल गई okay r equal to 2 अभी आपको theta की value find out करनी है okay तो आप यहां पर देखो 1 equal to r cos theta है उसमें r की value 2 मिली थे 1 equal to 2 cos theta अभी 2 इस तरफ जाएगा तो 1 by 2 equal to cos theta अभी cos theta में 1 by 2 का आता है कुण से एंगल में 1 by 2 आता है तो वो जो एंगल है वो 60 एंगल में okay cos 60 जो है उसमें 1 by 2 आता है अभी cos 60 को किस तरह से लिख सकते हैं तो कि 5 by 3 okay यानि cos pi by 3 जो है उसमें 1 by 2 आएगा तो theta equal to क्या मिलेगा pi by 3 okay अगर theta के वो जो pi by 3 input करते हो तब 1 by 2 आता है तो cos pi by 3 वो 1 by 2 आता है तो theta हमको मिल गया okay pi by 3 अभी polar representation में क्या z equal to r cos theta plus i sin theta अभी आर्क वेल्यू 2 cos theta pi by 3 plus i sin theta के वेल्यू 5 by 3 ओके तो इस तरह सम्डिब्रेजन कर सकते हैं यह polar form हुआ यह क्या हुआ polar form अभी next question यहां पे complex number इस टाइप का दिया हुआ है वे denominator में अगर complex number है तो आपको denominator में image नारी part नहीं होना चाहिए आपको conjugate के साथ multiply करो यहां पे conjugate के साथ multiply किया है तो conjugate के साथ multiply किया है numerator denominator में तो यहां पे देखो यह a plus b है और यह a minus b है तो a square minus b square a square minus b square यानी क्या होगा कि 1 का square minus i under root 3 का square 1 का square 1 minus i का square minus root 3 का square 3 minus minus plus होगा यानी 1 plus 3 यानी 4 तो यहां पे denominator में 4 आएगा तो denominator में 4 आपको मालूम हो गया कि denominator में 1 plus 3 यानी 4 आएगा numerator में क्या होगा तो कि minus 16 है वह अदर multiply करो तो minus 16 को multiply करो यानी minus 16 1 minus under root 3 और denominator में क्या आएगा 4 आएगा अभी 4 पहले cancellation कर देते हैं बात में multiply करेंगे तो 4 cancellation आएगा 4 1 जा 4 4 जा तो यहां पे minus 4 1 minus under root sorry i रह गया था i under root 3 ओके तो i under root 3 ओके अभी minus 4 अंदर multiply होगा तो minus 4 और minus minus plus i 4 under root 3 अभी यहां पे real part क्या मिला real part minus 4 और imaginary part 4 under root 3 अभी आपको क्या करना है real part यानी r cos theta इमेजनरी part r sin theta ओके अभी दोनों का squaring करके addition करो यानी क्या मिलेगा left hand side r square cos square theta plus sin square theta ओके इस टाइप का होगा स्क्वेरिंग करके addition करना है minus 4 का square plus 4 under root 3 उसका square equal to क्या होगा तो r square पॉमण लेलो cos square theta plus sin square theta cos square theta plus sin square theta यानी 1 यानी r square आएगा पर minus 4 का square 16 plus 403 का square 48 ओके अभी आपको 16 plus 48 करो गया तो क्या मिलेगा तो आपको 64 equal to r square यानी r equal to आपको क्या मिलेगा 8 तो आपको 8 जो है वो r मिल गया modulus मिल गया argument मिल गया अभी आपको theta find out करना है तो r post theta यहाँ पे इसमें आप r की value put करो तो क्या होगा minus 4 equal to 8 post theta यानी 8 denominator में जाएगा तो minus 4 upon 8 equal to post theta ओके cancellation होगा तो cancellation में 4 1 जा 4 2 जा यानी minus 1 by 2 post theta ओके अभी देखो negative में आया है तो 1 by 2 यानी क्या post में 1 by 2 का बाता है वो आप देखो post में 1 by 2 वो तो यहाँ पे जब theta की value pi minus pi by 3 ओके theta की value pi minus pi by 3 करोगे तब minus 1 by 2 आएगा ओके यानी cos pi minus pi by 3 equal to minus 1 by 2 अभी तो theta क्या मिला LCM लेलो यानी 3 pi आएगा 3 pi minus pi by 2 यानी 2 pi by 3 तो theta की value 2 pi by 3 ओके तो 2 pi by 3 जब होगा तब minus 1 by 2 आएगा ओके क्योंकि pi by 3 होगा तब plus 1 by 2 आता है pi by 3 होगा तब plus 1 by 2 आता है इसमें minus है इसलिए हमने pi minus pi by 3 किया है ओके अभी theta की value 2 pi by 3 आया अभी आप उसमें put कर दो general form में इसमें radius जो है 8 और theta जो है वो 2 pi by 3 ओके यह radius है तो इस तरह से polar form में लिक सकते हैं दोस्तो अगर आपको यह video अच्छा लगा हो तो मेरी चैनल jamine education को subscribe किजिए और bell icon को दबाएए तब तसकार